नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत हम करेंगे नवनीत राणा से। जी हाँ, नवनीत राणा ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhavthackeray के चैलेंज को स्वीकार कर लिया है। उन्होंने कहा कि वो कश्मीर में जाकर हनुमान चालीसा का पाठ करेंगी। नवनीत राणा के कश्मीर में हनुमान चालीसा का पाठ करने से पहले बड़ा बवाल मच गया है। एक और जहां संजय राउत लगातार नवनीत राणा को घेर रहे हैं, uddhavthackeray लगातार नवनीत राणा को घेर रहे हैं, लेकिन नवनीत राणा ने कहा कि चाहे जो भी हो जाए कश्मीर में हनुमान चालीसा का पाठ करेंगी, ना पहले डरती थी ना डरती हैं और ना कभी डरेंगी। उन्होंने कहा कश्मीर भारत का अंग है, भारत का हिस्सा है और वहां जाकर उन्हें और खुशी होगी। दरअसल uddhavthackeray ने यह सोचा कि अगर वो नवनीत राणा को ये चैलेंज दे देते हैं तो नवनीत राणा डर जाएंगी, क्योंकि घाटी का माहौल इस वक्त ठीक नहीं है। जम्मू कश्मीर में जिस तरह से आ, आतंकवादी हमले हो रहे हैं लगातार, जिस तरह से वहां पर कश्मीरी आ, पंडितों को टारगेट किया जा रहा है, निशाना साधा जा रहा है, ऐसे में ये सोचकर आ, इन बातों को ध्यान में रख के uddhavthackeray ने सीधा जो चैलेंज है वो नवनीत राणा को दे दिया। लेकिन नवनीत राणा भी ठहरी एक दबंग। नवनीत राणा जो है वो पूरी तरह से आ, चुनौतियों का सामना करना जानती हैं और जिस तरह से उन्होंने पहले भी कहा था कि वो पहले भी नहीं डरती थी और अब भी नहीं डरेंगी क्योंकि वो सच्चाई के साथ खड़े। तो ऐसे में हिंदू संगठन का बहुत बड़ा साथ मिल रहा है नवनीत राणा को, मोदी सरकार का बहुत बड़ा साथ मिल रहा है, महाराष्ट्र की जनता का बहुत बड़ा साथ मिल रहा है और नवनीत राणा को जो प्यार मिल रहा है जनता की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से, हिंदुवादी पार्टियों की तरफ से, इसको देखकर और नवनीत राणा का जो जोश है वो थोड़ा हाई हो गया है। तो ये देखा जा रहा है कि नवनीत राणा ने फैसला कर लिया, कश्मीर जाएंगे, हनुमान चालीसा का पाठ करेंगी। हालांकि देखना होगा कि क्या नवनीत राणा के हनुमान चालीसा पाठ करने से पहले uddhavthackeray कोई और नई चुनौती तो नहीं दे देंगे। और महाराष्ट्र में सियासी माहौल कैसा है फिलहाल ये सभी लोग जानते हैं। महाराष्ट्र में काफी समय से देखा जा रहा है कि यही हनुमान चालीसा, मंदिर, मस्जिद, ये सारी चीजें हो रही हैं। तो कहीं ना कहीं इस तरह की जो बातें हो रही हैं या इस तरह से जो च-, चीजें चल रही हैं, इसका बड़ा जो नुकसान है वो सीधे तौर पर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhavthackeray को उठाना पड़ सकता है, क्योंकि जनता उद्धव के साथ नहीं है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।